Hi guys, this is life coach, health and wellness coach, relationship counsellor. मेरा नाम है सिस्टर आरती। दोस्तों, Relationship Series में आज मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगी, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि एक सब्सक्राइबर मेरा कहता है कहता है मैम कि आपके सारे टॉपिक आप इंपॉर्टेंट बोलते हो। एक्चुअली में मैं आपकी प्रॉब्लम्स को ही यहाँ पर शेयर करती हूँ, उन्हीं का सॉल्यूशन बताती हूँ और मैं रिलेट कर पाती हूँ कि यार आप लोग एक्चुअली में कितनी प्रॉब्लम में होंगे, आपका दर्द क्या होगा, इसलिए मुझे वो चीज़ें इंपॉर्टेंट लगती हैं, राइट। तो फटाफट से शुरू करते हैं। इंस्टाग्राम पे हाल ही में एक लड़के का मैसेज आया, उसने कहा कि मैम हर बार मुझे ब्रेकअप मिलता है, लड़कियां मुझे छोड़ देती हैं, मेरे साथ चीटिंग हो जाती है, मैं उनकी सारी इच्छाएं पूरी करता हूँ, बहुत खर्चे भी करता हूँ, पर उसके बाद भी मुझे परफेक्ट पार्टनर नहीं मिलता है। तो यार वो बड़ा डिप्रेस था, तो मुझे लगा इस पर एक स्पेशल वीडियो बनानी चाहिए। गर्लफ्रेंड बनाने से पहले या अपना पार्टनर चूज़ करने से पहले सभी लड़कों को लड़कियों में ये दस इंपॉर्टेंट बातें जो मैं बता रही हूँ देखनी ज़रूरी है, तो ही वो आपके साथ लॉयल रहेगी, तो ही वो आपको धोखा नहीं देगी। और यार रिलेशनशिप ना थोड़ा स्मार्टली बनाया करो, ठीक है। सिर्फ दिल ही नहीं, दिमाग भी भगवान ने दिया है, राइट। आपकी चॉइसेस मार्केट में आपको रिप्रेजेंट करती है। जैसा पार्टनर आप ढूंढोगे ना मार्केट में, उससे आपकी वैल्यू पता चलती है। अगर उसकी रिस्पेक्ट है, आपने एक अच्छा पार्टनर ढूंढा है, उसके बारे में लोग अच्छी बात करते हैं, तो लोगों को पता चलेगा कि आपकी चॉइसेस अच्छी है, आप एक स्मार्ट इंसान हैं, आप एक समझदार इंसान हैं, आप रिश्तों को वैल्यू देने वाले इंसान हैं। नहीं तो यार जहाँ उसकी इज्जत नहीं है वहाँ आपकी भी इज्जत नहीं होगी। तो भावों में बहकर किसी को भी अपना पार्टनर मत बनाया करो, ठीक है। तो फटाफट से शुरू करते हैं। Point number one, the girl should be attractive in a three way, physically, mentally और स्पिरिचुअली। तीनों तरीके से लड़की अट्रैक्टिव हो। फिजिकली बहुत सारे लोग बोलते हैं कि नहीं शक्ल में क्या रखा है, भाई एक्चुअली में बहुत कुछ रखा है। अगर आज आपका उसमें इंटरेस्ट नहीं है और आपने बस ऐसी किसी को भी कोई नहीं मिल रही अपना पार्टनर बना लिया, और कल को आपका इंटरेस्ट या तो किसी और में जाग जाएगा या जो कोई और उसकी तारीफ़ करेगा वो वहाँ चली जाएगी, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों की अपनी अपनी प्रेफरेंसेस होते हैं, किसी को मोटी लड़कियाँ पसंद है, किसी को पतली लड़कियाँ पसंद है, किसी को गोरी पसंद है, किसी को सांवली पसंद है। तो अपनी प्रेफरेंस को एक्चुअली में तवज्जो दिया करो, आप अपनी पसंद के अनुसार अपने पार्टनर को चूज़ किया करो, ठीक है। तो वो फिजिकल अट्रैक्शन होना हर इंसान में ज़रूरी है, राइट। दूसरा मैंने कहा मेंटली अट्रैक्टिव हो, भाई समझदार हो कुल मिला के, उसका I Q और ई क्यू दोनों ही अच्छा हो। तीसरा स्पिरिचुअली अट्रैक्टिव होना यार लड़कियों का स्पेशली बहुत ज़रूरी है, हालांकि लड़कों का भी है। अगर लड़की स्पिरिचुअली अट्रैक्टिव है तो भाई वो प्योरिटी में बिलीव करेगी, वो किसी को धोखा देने से पहले चार बार सोचेगी, चीज़ों को समझेगी और सोचेगी अगर ये चीज़ें मेरे साथ होंगी तो मैं क्या करूँगी। अगर बिना बात के किसी को चीट करना, पार्टनर भी ख़राब है, पार्टनर वहाँ से हिंसा किए जा रहा है, तब तो यार कोई नहीं टिकेगा। बट हाँ, बेमतलब किसी को छोड़ देना या चीट करना या धोखा देना या फिर मैनिपुलेट करना या पैसे खा जाना, ये सारी चीज़ें वहाँ नहीं होंगी, राइट। तो अगर स्पिरिचुअली अट्रैक्टिव है तो well and good. Point number two, she should be good listener. भाई लड़कियों के साथ में सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है, लड़कियाँ बोलती बहुत है और सुनती नहीं है। तो अगर आपकी वाली सुनती है तो सोने पर सुहागा।
यार हमेशा ना सुने, कभी तो पूछे भाई तेरी बहनें कैसी हैं, तेरे घर में सब कैसे हैं। तो एक ऐसी बंदी अपने लिए ढूंढो यार जो आपकी सुने, आपकी भावनाओं की कदर करे, आपको समझे, कोशिश तो करे कम से कम। तो she should be good listener. Point number three, वो डम्ब ना हो यार, प्लीज़। एक ऐसी लड़की ढूंढो जो बेवकूफ़ ना हो, क्योंकि बेवकूफ़ और डम लड़कियां जो होती हैं उनको कोई भी अपनी बातों में फंसा लेता है, मैन्युपुलेट कर लेता है। कल को उसकी फ्रेंड बोलेगी नहीं वो अच्छा नहीं है, वो ऐसा कर रहा था, वो उसकी बातों में आ जाएगी। कोई और लड़का सोशल मीडिया आपको पता ही है, वहाँ पर उसे थोड़ी सी चैटिंग करेगा, वो उसके चक्कर में आ जाएगी। तो एक डम्ब लड़की बिल्कुल भी ना हो। नंबर फोर बहुत इंपॉर्टेंट है यार, वो आंखों से बातें करने वाली ना हो यार। जितनी भी जो लड़कियां होती हैं ना आंखों से बात करने वाली, उनका जो स्वभाव होता है वो चंचल होता है। इसीलिए कहा गया है आंखें हो तो गणेश जी जैसी, छोटी आंखें is well focused. हालांकि छोटी और बड़ी का इसमें कोई मतलब नहीं है, बस ऐसी लड़की ना हो जो आंखें मटका मटका के बातें कर रही है, ऐसे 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 करके जो बातें करती है ना लड़कियाँ, भाई एक्चुअली में वो अटेंशन सीकर होती हैं। अपने घर में तो नहीं करेंगी वो, है ना, तो बाहर वालों की वो अटेंशन लेना चाहती हैं, मैन्युपुलेट करना चाहती हैं, तो जानबूझ के ही चीज़ें की जाती हैं। तो अगर कोई लड़की आपसे आंखें मटका मटका के आपको अपनी बातों में फंसाने की कोशिश कर रही है, सोच लो कि वो कभी भी आपके लिए एक अच्छी पार्टनर नहीं हो सकती। पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है यार, वो अपनी एज के अकॉर्डिंग एक्ट करे या उससे मैच्योर एक्ट करना भी जानती हो। ऐसा ना हो यार उम्र है बाईस साल, तेईस साल, छब्बीस साल, इवन तीस साल और एक्ट करती है बच्चों की तरह। नहीं मुझे बलून चाहिए, नहीं मुझे वो टेडी बियर चाहिए, चाहिए चाहिए चाहिए। यार ये बच्चों वाली हरकतें हैं ना, ये बताती हैं कि वो अटेंशन सीकर है, ठीक है। तो लड़की या तो अपनी एज से ज़्यादा मैच्योर एक्ट करे या परिस्थिति के अनुसार एक्ट करे। सम टाइम it's okay, पर हमेशा जो कहते हैं बाबू फूक मार दो, बाबू खुद खिलाओ। मैंने अभी देखा था एक लड़की यार मार्केट में अपने बॉयफ्रेंड को, नहीं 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 आप खिलाओगे, इतने लोग वहाँ देख रहे हैं। तो यार ये चीज़ें कभी कभी पर्सनली पर्सनल स्पेस में ठीक लगती हैं। अगर वो लड़की ऐसा करती है नहीं मुझे टेडी चाहिए, मुझे चॉकलेट चाहिए, मुझे ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, तो भाई वो मैच्योर ना खुद के लिए है, ना परिस्थिति के लिए है, ना ही रिलेशनशिप में आने के लिए, क्योंकि रिलेशनशिप में एक्चुअली में हम लोग एक मैच्योर पार्टनर ही चाहते हैं। पॉइंट नंबर फाइव, भाई उसको पता हो कि उसके सपने उसकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लड़कियों का क्या है कि पहले वो अपने पिताजी के खर्चे पर रहेंगी, फिर बॉयफ्रेंड, फिर हस्बैंड। उनको लगता है कि उनके सपने दूसरे ही पूरे करें। भाई एक ऐसी लड़की ढूंढो जिसके सपने एक्चुअल में बड़े हों और वो इतनी हिम्मत रखती हो, वो अपने ऊपर इतना काम करे, कुछ चाहती हो भाई खुद से करना, उसको पता हो कि भाई मैं अपने सपने खुद पूरे करूँगी, उसके लिए मुझे किसी और का सहारा नहीं लेना। हेल्प करना एक अलग बात है, पर पूरी तरह किसी पर बैंड डाउन हो जाना, ऐसी लड़की ना हो। पॉइंट नंबर सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है यार, वेली लड़कियां मत ढूंढा करो। जितनी भी जो वेली लड़कियां होती हैं सारा दिन सोशल मीडिया पर रहती हैं, आप लोग सोचते हैं अरे वाह अवेलेबल है, ज़्यादा गप्पे मारेंगे। भाई जितनी भी वेली लड़कियां हैं वो बाद में आपके कान खाती हैं, बाबू फ़ोन नहीं कर रहे, अलाना फलाना, यार सारे दिन भर कौन बात करेगा। तो यार एक ऐसी लड़की ढूंढो ना जो अपने अंदर टाइम इन्वेस्ट करे, अपनी फिजिकल अपीयरेंस, अपनी मेंटल ग्रोथ, अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ, अपनी पढ़ाई लिखाई, नया कुछ नया सीखना, मतलब वो कुछ करना चाहती हो यार, भले अभी कर रही है या नहीं कर रही है पर करना चाहती हो। तो कोई ऐसी लड़की मत ढूंढो जो सारा दिन भर सोशल मीडिया पर वेली बैठी रहे। नंबर सिक्स, कंट्रीब्यूशन करना चाहे भाई, चाहे आपकी इच्छा है या नहीं है, पर जब वो रेस्टोरेंट में जाए तो वो बोले भाई फिफ्टी फिफ्टी बांटेंगे, आधा मेरा आधा तेरा। बाकी आपके ऊपर पूरा डिपेंड है, आप चाहो तो कराओ, नहीं चाहो तो मत कराओ, पर ऐसे ना हो कि बस मैं इसी के पैसे खा जाऊँ। पॉइंट नंबर सेवन, यार उसके लिए अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो लड़की खुद को रिस्पेक्ट करेगी ना वो आपको भी रिस्पेक्ट करेगी। जिसके लिए अपनी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, अपनी फैमिली की कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, वो आपको क्या रिस्पेक्ट करेगी। जिसकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, माना कल को आप उसके साथ गाली गलौज कर रहे हैं और वो कुछ नहीं कह रही, तो यानी कि वो आपके अंदर बुरी चीज़ों को प्रमोट कर रही है, आपको अच्छे से और बुरा इंसान बनाने के लिए प्रमोशन दे रही है। तो ऐसी लड़की ना हो कि जिसके अंदर ना अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट हो ना आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट हो। अगर वो अपनी और आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट पर ध्यान नहीं देगी तो कल को बाहर जाके अपने बारे में भी दस बातें बोलेगी, आपके बारे में भी दस बातें बोलेगी। तो ऐसी बंदी से दूर रहना। Then point number nine बहुत इंपॉर्टेंट है, she should know the value of money. यार अगर वो पैसे की कोई वैल्यू नहीं जानती है ना तो वो कभी आपकी भी कदर नहीं करेगी। पैसा क्या है भाई, साक्षात विष्णु भगवान जी हैं धरती पे, पैसों के बिना कुछ भी नहीं है। Money is actually really very important. जो इंसान पैसों की इज्जत नहीं करना जानता वो ना अपनी इज्जत करता है ना अपने सामान की इज्जत करता है। आप उसको कल को कुछ दोगे उसकी भी इज्जत नहीं करेगा। माना किसी ने बॉयफ्रेंड ने फ़ोन दिया, वो फ़ोन फोड़ के मारेगी। तो भाई ऐसी लड़की ना हो जो चीज़ों की इज्जत ना करे, जो पैसों की इज्जत ना करे। तो ऐसी लड़की ढूंढो जो एक्चुअली में पैसों की वैल्यू जानती हो, जो बाहर जाए तो मेन्यू कार्ड देखे भाई सस्ती चीज़ कौन सी है, कभी कभी चल जाता है पर हमेशा आपका इतना ज़्यादा खर्चा ना कराए। बहुत इंपॉर्टेंट है वो आपका प्लस भी बताए और आपका माइनस भी बताए। देखिए हमेशा बहुत सारे पार्टनर ऐसे होते हैं जो सिर्फ आपके बारे में आपकी फ्लैटरिंग करेंगे, आपकी बटरिंग करेंगे, पर आपकी जो बुराइयां हैं ना वो नहीं बताएंगे। अगर आपकी बुराइयां वो नहीं बताएगी तो आपके अंदर इम्प्रूवमेंट का स्कोप जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, राइट। तो एक ऐसा पार्टनर हो जो आपके लिए साफ़ हो, निष्पक्ष हो, अपने जैसा हो, आपको अपना माने। अगर अपना मानेगी तो ही आपके बारे में जो अच्छी चीज़ें हैं वो भी सही बताएगी और जो बुरी चीज़ें हैं वो भी सही बताएगी। पॉइंट नंबर टेंथ, वो वो आपकी ग्रोथ के ऊपर ना फोकस करे, आपको पुश करे ज़िंदगी में कुछ करने के लिए। लास्ट पॉइंट है, एक छोटी सी स्टोरी शेयर करूंगी। एक लड़का था जो कि कुछ नहीं करता था, जस्ट ग्रेजुएशन की हुई थी उसने। तो भाई लड़की ने बोला कि भाई तू आई ए एस की प्रिपरेशन कर। उसने कहा मेरे बस का नहीं है। उसने कहा नहीं भाई तू कर, मैं तुझे टाइम दूंगी, मैं बात नहीं करूँगी, कोई डिस्टर्ब नहीं करूँगी। लड़के ने तैयारी की और आज लड़का आई ए एस ऑफिसर है, दोनों की शादी भी हो गई है। तो यार वो ऐसी, I am not saying कि यार आप उसको ये नहीं सोच सकते कि पास पैसों के पीछे नहीं, भाई वो चाहती है कि समाज में आपकी रिस्पेक्ट हो, आप आगे बढ़े, आप कुछ करें। तो ऐसी लड़की हो जो आपको कुछ करने के लिए ना प्रेरित करे, मोटिवेट करे। वो खुद से भी एक ऐसा पार्टनर चाहे जो ज़िंदगी में कुछ करना चाहता हो और ख़ुद भी कुछ करना चाहे। तो ये दस चीज़ें जिस लड़की में है वो आपके लिए एक्चुअली में एक परफेक्टली परफेक्ट पार्टनर है। पहले नए हो जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, जल्दी से सब्सक्राइब करो, लाइक करो, अपने दोस्तों को भी शेयर करो। Take care, all the very best. Paid consultation के लिए इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कीजिएगा। बाय।